हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे, हम भी अच्छे हैं। तो अभी तक तो मैंने आपको दिखाया है मेरे ससुराल का पोर्शन, जिसमें कि मेरे चाचा ससुर, चाची सास, बुआ सास और जेठ जी हैं, देवर हैं, देवरानी हैं और ताया ससुर है, ताई मतलब मेरे तीन चाचे ताए जो गांव में हैं हिमाचल में। अभी मैंने उनका घर दिखाया और वहाँ पे हमारी भी एक छोटा सा घर है, मतलब वहाँ कोई रहता नहीं है तो उसकी कोई मेंटेनेंस नहीं हुई है ढंग से। लेकिन आपको दिखाते हैं ये जो है निम्बियाँ लगी पड़ी है और ये जो बड़े बड़े पत्ते थे ये थे अरबी के पत्ते और ये अरबी जो है जंगली अरबी है। एक अरबी वो होती है जिसके हम पत्ते के पकौड़े बना के खाते हैं, लेकिन ये जंगली अरबी है। इसको बस देखने में अच्छा लगता है, वैसे कुछ बेनिफिट तो है नहीं, लेकिन देखने में बहुत आकर्षक है। और ये जो भैंसें बांध रखी है ये मेरी चाची सास की भैंसें हैं, जो कि ये लोग प्योर दूध पीते हैं, लेकिन हम लोग पैकेट वाला दूध पीते हैं। क्या करें अब, कुछ लॉस तो भुगतना ही पड़ता है। ये देखिए, ये है, आपको पास में से दिखाती हूँ, ये है जंगली अरबी के पत्ते। ये जंगली अरबी है, इसको हम उगाते नहीं है, अपने आप ही उग जाती है और ये सब नेचुरल है। और गांव जैसी जन्नत नहीं है कहीं भी, ये तो मैं मान चुकी हूँ। शहरों में इतना कुछ ख़ास नहीं है, बस हवाबाजी है, अपनी भाषा में मैं यही बोलूँगी। <laughs> लेकिन गांव का जो कल्चर है, माहौल है, बहुत अच्छा लगता है। तो आज की बार मैं गई थी तो मैं बहुत डीपली वीडियो बना के लाई हूँ एक एक चीज़ की, क्योंकि मैंने भी ये सब काफ़ी साल बाद देखा है। क्योंकि अकेली गई थी, बच्चे नहीं थे साथ में, हस्बैंड साथ में नहीं थे, तो तसल्ली से मुआयना किया है सबके घर का, ससुराल का, अपनी बुआ के घर का और अपनी बड़ी बुआ के घर का और इनकी बुआ के घर गई, अपनी बहनों के घर गई। तो मैं सब कुछ आपको इस वीडियो में दिखाऊंगी कि गांव के घर कैसे होते हैं, कितने खुले होते हैं, हवादार होते हैं और गांव का रहन सहन भी कितना प्यारा होता है। बचत ही बचत है, लेकिन लोग शहरों की तरफ भाग रहे हैं गांव को छोड़ छोड़ के। तो जब गांव में कोई रहेगा नहीं तो फिर पैदावार कहाँ से होगी। तो जैसी पढ़ी लिखी जनरेशन, पढ़े लिखे लोगों की ज़रूरत शहरों में है, उससे ज़्यादा ज़रूरत गांव में भी है। गांव विकसित होंगे तभी शहरों में आके अनाज पहुंचेगा, वरना खाएंगे कहाँ से। ये कटु सत्य है। तो ये छोटी छोटी क्यारियाँ बना रखी है यहाँ पे। ये खेत है, ये देखिए भैंस का बाड़ा है, ये दूसरा घर है, ये मेरा ससुराल है। ये ब्लू कलर का जो दरवाज़ा दिख रहा है, लेकिन कोई जाता नहीं तो मेंटेनेंस नहीं है। लेकिन अब हम सोच रहे हैं कि साल में एक बार तो जाएंगे ही जाएंगे और अपने घर की मेंटेनेंस करेंगे जाके।
तो ये है करेले, ये मेरी चाची सास ने उगा रखे हैं शायद। हाँ उन्हीं का ही बाड़ा है ये। तो उन्होंने उगा रखे हैं। मेरा तो मन ही नहीं करता सच कहूँ वापस शहर आने का जब मैं हिमाचल जाती हूँ। लेकिन मेरे बच्चों को, मेरे हस्बैंड को बिल्कुल पसंद नहीं है गाँव का ज़्यादा। तो देखिए कितनी पूरी खाई के बीच में घर बना रखा है और अब मैं चढ़ रही हूँ चढ़ाई। यहाँ पे चढ़ाई चढ़ते चढ़ते तो मुझे वैष्णो माता की चढ़ाई याद आ रही थी और मैं भी जयकारे लगाते हुए जा रही थी, ज़ोर से बोलो जय माता की, क्योंकि मेरी चप्पल फैंसी थी और ज़रा सी भी पैर स्लिप हो जाता तो फिर मैं जय माता दी हो जाती। तो गाइस ये है मेरे चाचे, चाची, ताया, ताई और इसमें एक अफसोस की बात यह है कि एक ताया मेरे एक्सपायर हो गए, पर अच्छी बात यह है कि मैं उनके जीते जी उनसे मिल के आ गई। ये मेरी चाची सास के घर का व्यू है और यहाँ पे सूरज बहुत प्यारा दिख रहा है, उगता हुआ सूरज है। ये इनकी छत है और हमने नाश्ता करने के बाद मैं और मेरी देवरानी छत पे चले गए और छत पे जाके हमने वीडियो बनाई और ये देखिए ये जा रही है हमारी हिमाचल की बस। बहुत ही मोड़, बहुत ही डिफरेंट मोड़ है मतलब आगे पास करने के लिए भी जगह नहीं है। दाद देनी पड़ेगी हिल एरिया के ड्राइवरों को कि बहुत ही तरीके से गाड़ियों को निकालते हैं वहाँ से। और मैं यहाँ पे लगी हुई थी वीडियो बनाने के लिए और मेरी देवरानी अपने फ़ोन पे लगी थी अपनी मम्मी से बात करने के लिए। तो ये मैंने सोचा कि चलो मैं तो देख रही हूँ, क्यों ना मेरे फ्रेंड्स और मेरे सब्सक्राइबर जिनकी वजह से मुझे बहुत खुशी मिली कि आप सबने सपोर्ट किया है मुझे और आगे भी सपोर्ट करिएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, subscribe and share कीजिएगा, क्योंकि हर जगह का अलग अलग वैल्यू है अलग अलग मॉल है। उत्तराखंड का अलग है, झारखंड का अलग है और हिमाचल का अलग है। तो जो भी पहाड़ी इलाके हैं सबका अलग अलग है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो थैंक यू और वीडियो देखने के लिए भी आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for supporting. Bye bye.